मैं draw करती हूँ graphically सबसे पहले मैं scale ले लेती हूँ अब scale यहाँ पे मैं किस तरह के लेंगी कि मुझे family A की height 40 और family B की height total जो है वो 120 है अगर आप data देखें family A का तो वहाँ पे मेरे पास जो है आपके पास information गिवन है like 1, 2, 3 and 4 like that तीक है मैं क्या करूंगी scale जो है वो अपना small difference का scale ले लोंगी like 0 10 20 30 50 60 70 80 90 like that तीक है 5 5 का भी आप ले सकते हैं अब यहां पे मेरे पास क्या है family A और family B family A मेरे पास height जो है total 40 है तो मैं 40 height का वो एक बार बना लेती हूं for example मैंने यह एक बार बना लिया 40 height का अब इसके अदर सबसे पहले मेरे पास क्या है food है food कितना है मेरे पास 24 25 से slide below यह मेरे पास किसको represent कह रहा है food को अब यहां पर मैं साइट पर लिख देती हूं कि यह जो portion है empty portion यह मेरे पास किसको show कह रहा है food को फिर further मेरे पास क्या है clothing अब मैंने इसी में ही deviant करनी है इसके उपर नहीं बनाऊंगी बिलकर इसी कोई divide करूंगी different section में इसी के partition करूंगी अब clothing क्या है 4 यहां से आप नहीं करेंगे अब यह 24 हो गया इससे अबव आपने 4 लेना है 24 plus 4 it means 28 height तो यहां पर करके मेरे पास 28 यहां पर आ जाएगी this one ठीक है मतलब आप इसे add up करते जो फिर उसके बाद again 4 है तो यहां पर यह मैंने 28 का बनाया था अब इसको मैं show कर देती हूं इस तरह से ठीक है यानि कि यह जो चीज है यह मेरे पास किसको clothing को show कर रहे है ठीक है तिन फर्दर जो है वो मेरे पास किसको show कर रहे है house rent को तो वो मेरे पास कितना है 28 था last time उसमें 4 8 करूंगी तो 32 यह पर अब इसको मैं straight line से show कर देती हूं ठीक है house rent फिर क्या है मेरे पास जब आख बात झाल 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 झाल